लो डियर स्टुडेंट, माइ नेम इस बिक्की कुमार पहदूर और मैं आप सभी का स्वागत करता हूँ आपके अपनी यूटिब चेनल राहूल कोमर्स एकेडमी में आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ जारकांडेकेडमी काउंसील जेक बोर्ड क्लास 11 का एंटर्प्रेनियोर्शिप ETP का जो एक्जाम हुआ था उस एक्जाम का मोड जो कोस्टिन था उसका एंसर की के बारे में बताऊंगा इससे पहले ही सारे सब्जेट्स का एंसर की अप्लोड किया जा चुका है अगर आपने अभी तक उन एंसर की को नहीं देखा है तो वीडियो के कमेंट वीडियो के डिस्क्रिप्सन बोक्स में जा करके आप वहां से लिंक पे क्लिक करके सारे सब्जेट्स का एंसर की को सकते हैं हाँ, अगर आपने अभी तक अगर आपने मुझे Instagram पर फोलो नहीं किया है तो जल्दी से फोलो कर लिजैगा क्योंकि अगर आप मुझे Instagram पर फोलो कीजेगा तो इससे आपको बहुत benefit होगा कि आप जब चाहे तब मुझे से education से related, अपने एक मेसेज कर सकते कुछी स्टूडेंस ने ओल्रेडी फोलो किया है और वो मुझसे कंटीन्यू कॉंटेक्ट में रहते हैं और मुझसे बाचीत उनकी होते रहते हैं तो आप भी इंस्टाग्राम पर जा करके मुझे फोलो कर सकते हैं ठीक है चलो आगे बढ़ते हैं आगे बढ अगर आपने उन सेट्स को अच्छा से कर रखा था तो आप लोगों का बहुत अच्छा नंबर आएगा कुछ स्टूडेंट ये भी पूछते हैं कि पासिंग मार्क्स कितना होगा तो देखो टर्म 1 और टर्म 2 को मिला करके ही ना भी पासिंग मार्क्स डिक्लेर होगा लेकि भी model paper का question है सेट वन का तो उधभेता जो है look किसमे मदध नहीं करता है साज़ेदारी फार्म को किसमें मजद नहीं करता है partnership को तो वन का answer होगा question 1 का answer होगा 1 ठीक है चलो question number 2 पर आते हैок question number 2 पर बोला गया है उध्मिता की विसेष्था है establishment of new undertakings भी होता है provide resources जोखिम सहने वाला होता है नवीन उपकरम के स्थापना करने वाला और साधन परदान करने वाला भी होता है तो two का answer होगा आपका option four ठीक है चलो आओ आगे बढ़ते question number three पे बोला गया है entrepreneurship is helpful in entrepreneurship जो है वो किस में मदद करता है option A poverty elimination गरीबी को कम करने में मदद करता है बिल्कुल करता है economic development अर्थी विकास में मदद करता है बिल्कुल करता है capital formation पूझी निर्वान में मदद करता है बिल्कुल करता है तो इसका right answer होगा option D ये भी question आप लोग का model paper वाला ही दिया हुआ है आगे आते है question number 4 पे 4 पे बोला गया है sources of finance sources of finance क्या होता है बित के साधन क्या होते है तो बित के साधन जो होते है वो owner capital भी होता है loan भी होता है यानि दोनों होता है तो इसका right answer होगा option 3 4 का answer होगा option 3 ठीक है बित के साधन क्या है स्वामी पूजी भी होता है और रिंड पूजी भी होता है दोनों होता है तो 4 का एंसर होगा 3 आगे बढ़ते हैं कोस्ते नमबर 5 पे 5 पे बोला गया है इन इंडिया Registration of Small Industry is भारत में लगू उद्योगों का पंजी करन कराना आवेशक होता है यानि Necessary होता है तो 5 का एंसर होगा 2 आगे बढ़ते हैं कोस्ते नमबर 6 पे बोला गया State Government Provides Subsidy to Small Industry on Small Industry को किस तरीके से मदद करता है राज सरकार द्वारा लगू उद्योगों का अनुदान दे दिया जाता है तो इसका राइट एंसर होगा Option 4 ठीक है 6 का एंसर होगा Option 4 आगे बढ़ते हैं कोस्ते नमबर 7 पे Which of the following is a stage of innovation निमलिकित में से कोन नमाचार की अवस्था है तो इसका एंसर होगा Option 4 इसका एंसर होगा Option D यह सब ही इनोवेशन का जो है एक अस्तर होता है ठीक है यानि क्या क्या होता है जी बेवसाइक विचारों की पाचान करना बेवसाइक का नियोजन करना परियोजना परतिवेदन तयार करना सब होता है identification of business ideas, business planning होता है formation of project report होता है सब होता है तो इसका राइट एंसर होगा Option D यानि इसका राइट एंसर होगा Option 4 ठीक है आगे बढ़ते है question number 8 पे बोला गया है बिजनेस और इंडेस्ट्री का development करना चाहते है तो उसके लिए entrepreneur का होना बहुत ही ज्यादा आवेश्यक है necessary है यह भी repeated question था और मैंने यह सारे questions को आप लोगों को करवा के रखा था ठीक है आगे बढ़ते है question number 9 पे entrepreneurship development program provides entrepreneurship development program यानि उदमिता विकास कारे करम क्या परदान करता है रोजगार परदान करता है employment provide कराता है तो 9 का answer होगा आपका option 2 आगे बढ़ते है question number 10 पे बोला गया है sources of innovations are innovations का क्या के sources होता है तो इसका right answer होगा डि सब सब यह innovation का एक sources है expected, occurrences, process needs, business and markets change ये सब तो आपका 10 का answer होगा option 4 आगे बढ़ते है question number 11 पे बोला गया है entrepreneurship is needed बोला गया है उदमिता के आवेशकता होती है option A पे बोला गया है विकसित अर्थिवास्था में, आविकसित अर्थिवास्था में बिकासिल अर्थिवास्था में तो आपको पता है सब में होता है तो 11 का answer होगा D ये भी model paper का question था और मैंने आप लोगों को करवाया था यानि economic needed and entrepreneurship का जरूरत कहां होता है developed economy में भी होता है, under developed economy में भी होता है और developing economy में भी होता है तो इसका right answer होगा option 4 सारा जो question है वो maximum question model paper के ही base पे दिया हुआ है 12 पे बोला गया है code of conduct does not include आचार सनहिता में क्या सम्मलित नहीं होता है तो बेमानी यानि dishonesty code of conduct में लागू नहीं होता है 12 का answer to number आगे आते है question number 13 पे according to MSMEX 2006 small business are divided into which part small industry को कितने पार्ट में बाटा गया है, दो पार्ट में बाटा गया है कौन-कौन small industry and cottage industry 13 का answer होगा option number 3 एक बार आप लो इसको Google कर लीजिएगा, अगर आपको answer गलत लगता है तो आप बेच जिजग वीडियो के comment box पे comment करके मुझे बताईएगा मगर मेरे regarding, मेरे information के regarding 13 का right answer होगा option 3 ठीक है आप देख लेना अगर आपको गलत लगता है तो आप comment करके मुझे जरूर बता देना आगे बढ़ते हैं question number 14 पे हां बोला गया है इन इंडिया entrepreneur development program भारत में ओध्योगी विकास कारेकरम क्या है आवश्यक है यानि necessary है भारत में entrepreneur development program यानि EDP EDP program का होना बहुत ही ज़्यादा जरूरी है और यह model paper का question है और मैंने आपको तब अच्छा से question को समझाया था आगे बढ़ते है question number 15 पे बोला गया है what is the various problem in the conduct of EDP यानि entrepreneurship development program करते हैं तो क्या-क्या problem होता है तो यह सब problem होता है ठीक है सारा problem जो है वो होता है सबसे पहले non availability of instrumental facilities, no policy at national level, no estimation of trainings यह सारा ही है जो problem होता है तो मेरा 15 का answer होगा option 4 ठीक है आगे 16 नंबर पे आते हैं 16 पे बोला गया small industry is the subject of small industry यानि लगू उद्योग किसका विसाय है यह भी repeated question है तो small industry होता है राज्य सरकार का यानि किसका होता है state government का होता है state government ही है जो इसका देखभाल करत है subsidiary देता है rule and regulation apply करता है और नया नया approach नया नया market उन लोगों को provide करता है तो small industry किसके अंडर में आता है तो state government राज सरकार के अंडर में आता है आगे बढ़ते है question number 17 में which of the following is the characteristics of economic development आर्थिक विकास का यहां से कौन सा विसेस्ता है तो आर्थिक विकास का इन में से सारा है all of these ठीक है आर्थिक आयानी economic development आर्थिक विकास का विसेस्ता यहां से सारो है continuity process होता है proper utilization on factors of production होता है improvement in standards of living होता है सब होता है तो इसका right answer होगा option 4 ठीक है विडियो पसंद आ रही है तो विडियो को like जरूर करना और आपके जितने भी दोस्त है जिनका ETP है उन सभी के ब बोक्स पर comment करके जरूर बताना कि आपका कितना question सही हुआ है आगे बढ़ते है question number 18 पर बोला गया है basically entrepreneurship is a creative activity who said this यानी उदमिता वस्तुता एक सिजनातमक करिया है या किसने कहा था तो मैंने आप लोगों को बताया था यह कसन जो है यह computer ने कहा था तो 18 का answer होगा A ठीक है 19 में आते है 19 में बोला गया है who of the following is are यह woman entrepreneur यहां से बोला गया निमलिकित में से कौन महीला उदमी है तो option A बोला गया है रिता सर्मा बिल्कुल रोहिनी मिल गलानी बिल्कुल सही है तो इसका right answer होगा option 3 यानी A और भी दोनों यह दोनों ही जो है वो एक woman entrepreneur है ठीक है चलो आओ आगे बढ़ते question number 20 पे comment करके जरूर बताना कि आप लोगों का कितना question सही आया है आगे बढ़ते question number 20 पे what are the various types of human activity देखो human activity पूछा कितने तरीके के मानुवी किरिया होती है तो हमको पता है मानुवी किरिया दो तरीके का होता है एक होता है आपका अच्छा से ये बार समझाया था तो आर्थिक और अनार्थिक यानि economic activities non economic activity दोनों होता है तो इसका right answer होगा मेरा option 3 ठीक है यानि question number 20 का right answer क्या होगा option 3 होगा ठीक है चलो आगे बढ़ते है question number 21 पे बोला गया which of the following is not a problem of human entrepreneur यहां से कौन जो है वो human entrepreneur का problem नहीं है तो problem नहीं है आपका risk bearing जोखिम वाहक क्या जाता है ठीक है और यह बाकी सब जो है यह बाकी सब उसका problem है बहुत ज़्यादा competition देखने को मिलता है imagination का कमी होता है financial problem होता है तो यह सारा चीज problem है क्या problem नहीं है risk bearing क्योंकि human entrepreneur जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा risk सह सकती है तो इसका 21 का answer ह होगा 2 आगे बढ़ते है question number 22 पे according to dot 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 innovation is a specific instrument of entrepreneur यानी किस के अनुसार या किस ने कहा था कि अनुसार नवचार उदमिता की विशेषता का एक उपकरण है तो इसका right answer होगा आपका option A Peter F. Drucker ने ये बात कहा था 22 का answer होगा A 23 number पे आते हैं बोला गया which of the following is not a problem of small industry यहाँ से कोन जो है वो small industry का problem नहीं होता है तो small industry का problem कोन नहीं होता है तो small industry का problem नहीं होता है प्रसिक्षित करमचारियों का आभाव lake of trend persons lake of trade persons जो है वो देखने को मिलता है ठीक है तो 23 का answer होगा आपका 2 वीडियो पसंद आ रही है तो वीडियो को like जरूर करना ठीक है और comment करके जरूर बताना बहुत सारे student वीडियो को view करते हैं लेकिन like और comment नहीं करते हैं तो मैं इससे ज़्यादा demotivate हो जाता हूँ तो कमेंट और subscribe जरूर करवाईएगा और अपने सारे दोस्तों के भी जादा से जादा share किजिएगा 24 नमबर पर आते हैं entrepreneur dot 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 employment opportunity बोला गया उधमिता आउसरों में क्या करता है तो उधमिता रोजगार के आउसरों में ब्रिधी करता है इंक्रीजमेंट करता है तो 24 का answer होगा 1 यह भी repeated question था मैंने आपको model paper में समझाया था बोला गया है Indian investment center was established by किसके द्वारा established किया गया था तो महराष्ट government के द्वारा किया गया था 25 का answer होगा आपका 3 आगे बढ़ते हैं question number 26 पे solution of unemployment problem of India lies in भारत में बिरोजगारी की समस्या का समाधान नहित है किसमें नहित है तो आ model paper का repeated question है और मैंने आपको समझाया था कि इंडिया में जितना ज्यादा small industry बनेगा उतना ज्यादा से ज्यादा लोगों को employment मिलेगा ज्यादा से ज्यादा रोजगार बिलेगा और unemployment जो है बेरोजगारी जो है वो धीरे धीरे कम हो जाएगा ठीक है तो 26 का answer होगा 3 27 number question पे ब भूमी के कारण या दोनों के कारण दोनों के कारण तो इसका right answer होगा option 3 ठीक है आते हैं question number 28 पे बोला गया which of the following is not a concept of entrepreneurship निमलिखित में से कौन सी उधमिता की आउधारना है कौन आउधारना है तो option A पे बोला गया है पेसेवर आउधारना परिणाम अभी मुकी आउधारना तो दोनों होता है तो इसका right answer होगा option 3 professional concept result oriented concept सब होता है तो 28 का answer होगा 3 आगे बढ़ते हैं 29 नंबर पे बोला गया है on what basis entrepreneur and laborer may be distincts उधमिता एवन सरमिकों में अंतर निम्न में से किस आधार पे किया जाता है यानि किस आधार पे आप owner और जो उधमिता मालिक और जो करमच अधारी होता है उसके बीच आप अंतर बता सकते हो तो अंतर बता सकते है स्वामित के आधार पे on the basis of ownership मालिकाना हक क्या अधार पे यानि एक farm पे जिसका ownership होगा वो owner होगा और जिसका owner नहीं होगा वो वहाँ का क्या होगा वोबर होगा ठीक है इन दोनों के आधार पे 29 का answer आगे बढ़ते हैं question number 30 पे बोला गया है 30 पे the attitude of Indian government machinery toward entrepreneur development program इज यानि Indian government जो होता है entrepreneur development program में कैसे मदद करता है तो constructive यानि रचनात्मक मदद करता है तो 30 का answer होगा आपका 3 Hindi में समझाने के लिए देखो यहाँ पे मैंने अलग से screen shot ले रखा है कि उधमिता विकास कारेकरम के परती भारत सरकार तंत्र की द्रिश्टिकोंड क्या है रचनात्मक द्रिश्टिकोंड है यानि अधिक supportive role play करता है आगे बढ़ते है question number 31 पे 31 पे बोला गया है why are opportunities and expansion of entrepreneurship required उध बिल्कुल सही टिवर आर्थिक विकास के लिए बिल्कुल सही पूझी के निर्मान में योगदान के लिए बिल्कुल सही तो इसका right answer होगा option D ठीक है इसके लिए जरूरत होता है इन सभी के लिए तो इसका right answer होगा option 4 31 का answer 4 आगे बढ़ते हैं 32 number question पे who requires EDP entrepreneurship development program कोन चाहता है तो यह सभी चाहते हैं यह भी jackboard का repeated question है set 1 और set 2 पे repeated question था यह ठीक है EDP program कोन चाहता है तो यह सभी चाहते हैं ठीक है तो 32 का answer होगा 4 आगे बढ़ते हैं 33 number question पे which of the following is equality of a successful entrepreneurship निमलिकित में से कोन एक सखल उदमी के गुण है तो option A पे बोला गया है निर्डैन में चमता होना चाहिए नेत्रित्व करने का चमता होना चाहिए जोखिम वहान चमता होना चाहिए यह सभी तो question देखो English में क्या बोला था English में बोला गया है question पे कि इन में से कोन जो है which of the following is quality of a good entrepreneurs decision making ability होना चाहिए बिल्कुल leadership quality होना चाहिए बिल्कुल risk bearing ability होना चाहिए बिल्कुल तो इ the various types of entrepreneurs on the basis of personal quality, personal quality के base पे कितने तरीके का entrepreneur होता है तो सब होता है all of these 34 का answer होगा 4, आगे बढ़ते है question number 35 पे बोला गया है the most wide scope is सबसे व्यापक छेतर है, BST accounts में मैंने बार बार आपको यह question समझाया था कि सबसे बड़ा scope किसका होता है, business का होता है, व्यावसाय का होता है, त of social economic environment in entrepreneurship development, यानि social economic environment जो होता है, वो economic development में कैसा मदद करता है, तो 36 का right answer होगा आपका theory, हर तरीके से जो है वो उसको मदद करता है, ठीक है, तो इसका answer होगा 33, आगे बढ़ते हैं, यह repeated, यह मैंने आप लोग को समझाने के लिए हिंदी में screen shot लिया था, 37 number, बोला गया है barriers to entrepreneurship इस्टीफिल, बोला गया है उदमिता के उपबंधन या अवरोध दबा देता है, अगर entrepreneurship का जो barrier होता है, उससे क्या हो जाता है, किसको दबा देता है, तो वो nows region को, यानि innovation को जो है, वो कम कर देता है, अगर बहुत जादा entrepreneurship में अगर बहुत जादा barriers होगा, बहुत जादा पाबंदी होगा, बहुत जादा restrictions होगा, तो उससे जो नया नया innovation, जो है वो innovation या तो लुग जाएगा, या innovation बहुत ही जादा कम हो जाएगा, तो 37 का answer होगा, आगे बढ़ते हैं, 38 नमबर पे, EDP passes through how many stage, EDP कितने stage से गुजलता है, मैंने आप लोगो उस समय भी बताया था, कि EDP जो है, वो four stage से गुजरता है, ठीक है, आगे, question number 39 पे, बोला गया, why is entrepreneurship per seat necessary, उधमिता अनुसरण के आवे सकता क्यूं होती है, तो इन में से सभी के कारण, सभी के कारण, all of these, ठीक है, 39 का answer होगा, four, चलो, last question है, बोला गया है, which of the following is the characteristics of human entrepreneurship, निमलिखित में से कौन सी मह अनिला उदमी की बिसेस्ता है, option A पे बोला गया है, जोखिम वाहन चमता येवं इच्छा होती है, कठोर पारिश्रमिक की प्रविर्ती होती है, कलपना सकती अधिक होती है, या सभी, तो इसका right answer होगा, option D, ठीक है, चलो, सभी question का answer मैंने बता दिया है, उसके तुरंद बा प्रविक है, चलो, bye, take care